नमस्कार मित्रों, एक बार पुनः मैं अपने एक नई जानकारी के साथ उपस्थित हूँ। और आज मैं चर्चा करने जा जा रहा हूँ रस और अलंकार और इसकी जब्ती का कारण। जब्ती मतलब जब्त शुदा साहित्य विशेषांक की अगली कड़ी में आज हम चर्चा करेंगे हिंदी के पुरोधा किशोरी दास वाजपेयी, जो हमारी पुस्तकों की जो श्रृंखला है, जो पुस्तकें हम पढ़ते हैं हिंदी की, उसमें इनका मैंने तो नाम नहीं सुना है, अगर आपने सुना होगा तो। ऐसे बहुत सारे लोग हुए जिनके योगदान को कमतर आंका गया या भुला दिया गया। तो आज मेरा प्रयास है कि उनके साहित्य, उनके द्वारा किए गए कार्य तो इसका रामकृष्ण जी ने इसको लिखा है, इसका रिसर्च वर्क उन्होंने किया है श्री रामकृष्ण जी, तो उनको देख सकते हैं आप, स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं। तो हम इसको पढ़ने का प्रयास करेंगे और इसको और जानने का, गहराई से जानने का प्रयास करेंगे और आगे देखेंगे कि कितना इन्होंने काम किया था आज़ादी के दौरान और किस तरीके से रस अलंकार छंदों के माध्यम से आज़ादी, क्योंकि उस समय तो डर था ना, एक बहुत बड़ा डर था अंग्रेज़ों का कि जो भी आज़ादी के आंदोलन में जो कुछ भी कोई लिखता था जिससे कहीं ना कहीं आंदोलन को बल मिलता था, युवाओं को में चैतन्यता का भाव आता था, राष्ट्रभक्ति की भावना जगती थी, राष्ट्रवाद की भावना फैलती थी, बढ़ती थी, तो उसको सप्रेस करने का प्रयास किया जाता था। तो हम उसके बारे में थोड़ा सा पढ़ेंगे। तो पहले हम किशोरीदास, पहला फेज जो होगा वो किशोरीदास वाजपेयी के बारे में होगा, इसके बाद उनके द्वारा किए गए कार्यों के बारे में हम चर्चा करेंगे। हिंदी साहित्य जगत में आचार्य किशोरी दास वाजपेयी मुख्यतः व्याकरणाचार्य के रूप में विख्यात हैं। भाषा संस्कार के लिए उन्होंने जो योगदान किया वह किसी दूसरे विद्वान ने नहीं किया। विद्वानों ने प्रशस्ति में उन्हें हिंदी का पाणिनि पाणिनि कहा। पाणिनि बहुत बड़े व्याकरणाचार्य थे। परिणाम यह हुआ कि उनके कृतित्व के दूसरे पक्ष से लोगों का ध्यान हट गया। आचार्य वाजपेयी काव्य मर्मज्ञ समालोचक, रस मर्मज्ञ कवि, तत्व मर्मज्ञ सुधी पाठक और संस्कृति पोषक भारतीय लेखक भी हैं और इससे अलग हटकर स्वतंत्रता संग्राम सेनानी भी हैं। यह बात गौड़ हो गई। भारत भारतीय पुरस्कार से सम्मानित डॉक्टर विजेंद्र स्नातक के शब्दों में संभवतः उनके मतलब आचार्य वाजपेयी कवि रूप का बोध नई पीढ़ी के हिंदी पाठक को तो शायद बिल्कुल ही भी नहीं है। हाँ, पुरानी पीढ़ी के जीवित शेष मर्मज्ञ समीक्षक और जागरूक पाठक ये जानते हैं कि वाजपेयी जी ब्रजभाषा के रसिक कोटि के कवि हैं।
आचार्य वाजपेयी की पुस्तक साहित्यिक जीवन के अनुभव और संस्मरण के आधार पर यह घटना उस समय से जुड़ी है जब आचार्य वाजपेयी के प्रथम पुत्र का शरीरांत हो गया था, मतलब मृत्यु हो गई थी, और इस मर्मांतक प्रभाव में वह बीकानेर की अच्छी नौकरी छोड़कर इधर उधर यूँ ही भटक रहे थे। आचार्य वाजपेयी के शब्दों में गृहिणी को उसके पितृ गृह छोड़ आया था, यह ख्याल करके कि वहाँ भी जी बहल जाएगा। मैं प्रयाग पहुँचा। प्रयाग में आचार्य वाजपेयी, मतलब जो इलाहाबाद था पहले प्रयाग के नाम से जाना जाता था, पुनः इसका नाम इलाहाबाद से प्रयाग किया गया, तो मतलब पुराने नाम में वापसी हो गई। मैं प्रयाग पहुँचा। प्रयाग में आचार्य वाजपेयी यमुना के उस पार एकांत स्थान में हिंदी विद्यापीठ जा टिके। वहाँ उनके मन में उत्तमा परीक्षा पास करने का विचार आया, लेकिन ईश्वर को शायद यह मंजूर न था। अतः परीक्षा होने के कोई डेढ़ मास पहले उन्होंने अपना इरादा कुछ क्षणों से, कुछ कारणों से बदल दिया और विद्यापीठ से ही पत्र व्यवहार का कर हरिद्वार के स्कूल में अध्यापक होकर आ गए। यह घटना उन्नीस सौ उनतीस की है। उन्नीस सौ उनतीस वो समय है जब अमेरिका में मंदी आई थी और किन्स ने उस पर किताब लिखी थी, general theory of employment interest and money. तो यह घटना उन्नीस सौ उनतीस की है। यह सन 1930 में यह सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को की शुरुआत इस समय घोषणा की गई थी। तो उन्नीस सौ उनतीस के बाद हमारा रावी में जो अधिवेशन हुआ था कांग्रेस का, उसके बाद 1930 में अंग्रेजों से आज़ादी लेने के लिए एक साल का समय दिया गया था। तो सन उन्नीस सौ तीस में वह यहीं स्थायी हो गए। यही वह समय था जब कांग्रेस ने सत्याग्रह और सविनय अवज्ञा, जिसकी हम चर्चा कर रहे थे यहाँ पर, यही वह समय था जब कांग्रेस ने सत्याग्रह और सविनय अवज्ञा आंदोलन छेड़ दिया। तो आचार्य वाजपेयी बिना आगा पीछा, मतलब बिना आगे पीछे सोचे उसमें कूद पड़े। काम किया। सरकारी चेयरमैन मिस्टर ह्यूम ने आस्तीन का सांप तथा जोरदार कांग्रेस वर्कर के खिताबों से नवाजा, बर्खास्त कर दिया गया। साथ ही उस मास का वेतन भी जब्त कर लिया गया। परंतु उत्पीड़न की इस कार्रवाई ने आचार्य वाजपेयी के भीतर खौल रहे लावे को उफना दिया। वह खुलकर आज़ादी की यज्ञ में लग गए। साथ ही यह पुस्तक रस और अलंकार की लिखी इस पुस्तक में आदि से अंत तक सबके सब उदाहरण हैं, ऐसे गढ़कर रखे जो प्रचलित आंदोलन को उद्वेलित करने वाले थे। यहाँ तक कि श्रृंगार तथा विभत्स रस के उदाहरण भी राजनीतिक पुट के थे। यही हैं किशोरीदास वाजपेयी जी। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए मिस्टर ह्यूम, ये ये ह्यूम जो है वो कांग्रेस की स्थापना की रिस्पॉन्सिबिलिटी इनको दी गई थी, अठारह सौ पचास में उन्होंने किया था। और इसको एक सेफ्टी बॉल की थ्योरी दी गई थी कि कांग्रेस के नेता यहाँ पर मीटिंग करेंगे, रेजोल्यूशन पास होंगे, जो भी है मीटिंग करें ताकि इंगेज रहें और आज़ादी का आंदोलन कमज़ोर किया जा सके। इस पॉइंट ऑफ व्यू से कांग्रेस की स्थापना अंग्रेजों ने करवाई थी, क्योंकि उसमें स्थापना में अंग्रेज का ही हाथ था। अगर बहुत ही प्योर माइंड सेट होता तो अंग्रेज को क्या करें, जो भारतीय कर लेते, लेकिन अंग्रेजों ने खुद जानबूझ कर करवाया था ताकि वो आज़ादी के आंदोलन को कमज़ोर किया जा सके।
ये अलग बात है कि भारत के स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों ने उस प्लेटफॉर्म का अच्छा यूज़ किया और पॉलिटिकल अवेयरनेस जो पुराने नेता थे गोपाल कृष्ण गोखले, मेहता जी, ये लोगों ने पॉलिटिकल अवेयरनेस क्रिएट किया और धीरे धीरे जो कांग्रेस रूपी जो बच्चा नवजात शिशु वो क्रॉलिंग करने लगा, इस और धीरे धीरे टहलने लगा, चलने लगा, फिर दौड़ने लगा और उसने बाद में इसके नेतृत्व में पूरा आंदोलन खड़ा हुआ। चलिए, इस पुस्तक की भूमिका में आचार्य वाजपेयी ने लिखा है कि कुछ दिनों से मेरा विचार है कि मैं भी हिंदी में एक साहित्य ग्रंथ लिखूं। इस ग्रंथ में साहित्य के सब अंगों पर प्रकाश डालने का विचार है। शरीर अस्वस्थ रहने और स्थिति स्थिर न रहने से यह अच्छा इच्छा पूरी नहीं हो सकी। शायद कभी हो जाए, मन में विचार तो रहता ही है। एक दिन एक मित्र ने सम्मेलन मित्र ने सम्मेलन परीक्षाओं का ज़िक्र करते हुए कहा कि सम्मेलन की विशारद परीक्षा में रस और अलंकार पाठ्य रूप में निर्धारित हैं। मालूम नहीं आप अपनी वह बड़ी पुस्तक कब लिखें, न हो तो तब तक रस और अलंकार पर ही एक छोटा सा निबंध लिख डालिए, जिसमें संक्षेप से पर स्पष्ट विषय विवेचन हो और छात्रों के लिए उपयोगी हो। मुझे यह सम्मान सम्मति अच्छी लगी और मैंने लिखा भी, यही वह पुस्तक है। आचार्य वाजपेयी ने लिखा है कि इस पुस्तक में रसों और अलंकारों का संक्षिप्त निरूपण है। लक्षण गद्य में उदाहरण पद्य किंवा किंवा पदांशों में दिए जिसे यदि याद करने में सुविधा हो। उदाहरण पद्य किंवा किंवा पदांशों में दिए जिसमें सरलता का ध्यान करके मैंने स्वयं जोड़ जोड़ गांठ कर उदाहरण दिए, जिसे जिस लक्ष्य का जो उदाहरण दिया उसकी ही उसमें प्रधानता मिले। जिस अलंकार का जो उदाहरण रखा गया उसके अतिरिक्त दूसरा अलंकार प्रायः उसमें नहीं आने दिया गया, और यदि आ भी गया तो लक्ष्य की प्रधानता अक्षुण्ण रखी गई। उन्होंने लिखा कि दूसरे कवियों के जो कहीं पद्य उदाहरण के लिए लिए हैं के लिए हैं उन्हें परकीय सूचक अच्छा चिन्हों के द्वारा अंकित कर दिया है। कोई भी माता पिता अपने पुत्र पुत्रियों को और गुरु अपने शिष्यों को निसंकोच यह पुस्तक पढ़ा सकेगा। उदाहरणों में राष्ट्रीयता का रंग चढ़ा हुआ है तो कोमलमती छात्रों के लिए अत्यंत आवश्यक है। अंत में उन्होंने लिखा, रस और भाव का बिहड़ विवेचन नहीं किया गया, अलंकारों के भेदों भेदोपधे भेद भी अधिक नहीं किया गया, क्योंकि इस विषय के प्रारंभिक छात्रों के लिए यह सब असल बोझ हो गया। मतलब यह है कि सब तरह से छात्रों का ध्यान रखकर यह पुस्तक लिखी गई और पर इसमें लेखक को सफलता मिली या नहीं इसे तो छात्र ही समझेंगे। यह पुस्तक हिंदी ग्रंथ रत्नाकर कार्यालय मुंबई में तुरंत छपी और छपते ही तत्कालीन मुंबई सरकार ने जब्त कर ली। इस प्रकाशन के प्रकाशक नाथूराम प्रेमी थे, वह सज्जन व्यक्ति थे। पुस्तक जब्त होने के बावजूद उन्होंने वाजपेयी जी को ठहरा हुआ पारिश्रमिक भेज दिया। इस पुस्तक को ठहरा हुआ पारिश्रमिक मतलब जो तय हुआ था। इस पुस्तक को आचार्य वाजपेयी ने महर्षि मदन मोहन मालवीय को समर्पित किया था। जब इस पुस्तक के प्रति उन्होंने महर्षि को भेंट की तो पढ़कर हँसते हुए बोले, बड़ा तेज बाज़ार लगाया मिर्चों का, जीरा आदि का बघार देते तो अच्छा लगता। इस पर आचार्य वाजपेयी ने हाथ जोड़कर कहा, महाराज, भूतों को भगाने के लिए मिर्चों की धुनी ठीक रहती है। महर्षि मुस्कुराने लगे। यह घटना स्वयं आचार्य वाजपेयी ने अपने संस्मरणों में लिखी है। अब हम देखेंगे इसमें रस और अलंकार किशोरीदास वाजपेयी, यही है कहता है शब्दालंकार। अब देखिए पुनरुक्त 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 वदाभास, पुनरुक्ता वदाभास, पुनरुक्ता भास, जहाँ ऊपरी तौर से सर, सरसरी नज़र से देखने पर शब्दों में पुनरुक्ति मालूम पड़े पड़े और वे शब्द भिन्न भिन्न प्रकार आकार के हों, परंतु अच्छी तरह अर्थ का विचार करने पर पुनरुक्ति न हो, वहाँ पुनरुक्ता पुनरुक्त वदाभास अलंकार होता है। पुनरुक्तवत पुनरुक्त के समान आभास प्रतीत होता है। जैसे मनहर मोहन दास आर्त जनता के सेवक हुए प्रकट तब सहम उठे जो थे विडाल बक। यहाँ मनहर और मोहन तथा दास और सेवक पदों में आप आपाततः आपाततः पुनरुक्ति मालूम होती है, परंतु अर्थ पर ध्यान देने से वह काफूर हो जाती है, मतलब दूर हो जाती है। अतएव यहाँ पुनरुक्ता वदाभास अलंकार है। यदि शब्दों के आकारों में भी समता हो तो फिर यह अलंकार न होगा, लाट लाटान लाटानुप्रास होगा। अनुप्रास, इस हिंदी के विद्वान लोग ज़्यादा जानेंगे इसको। अनुप्रास शब्दों की बारंबारता इसमें ज़्यादा होती है जो हमारी समझ है। स्वरों में विषमता रहने पर भी यदि पदों के व्यंजन वर्णों में साम्य हो तो अनुप्रास अलंकार होता है। यह साम्य दो प्रकार से होता है, श्रवणगत और उच्चारणगत। छेक, वृत्ति, अनंत्य और लाट नामक ये चार अनुप्रास श्रुति साम्य के आधार पर हैं। एक अनुप्रास उच्चारण साम्य मूलक है, जिसे स्पष्टता के लिए उच्चरित उच्चरितानुप्रास कहेंगे। यों अनुप्रासों के दो मुख्य भेद हैं वे, एक श्रुतानुप्रास और दूसरा उच्चारितानुप्रास। श्रुतानुप्रास पूर्वोक्त चार भेद हैं, अतएव चार प्रकार का श्रुतानुप्रास और सिर्फ एक प्रकार के उच्चरितानुप्रास होता है। इस तरह कुल पांच भेद अनुप्रास में हुए। नीचे अलग अलग इनके लक्षण और उदाहरण दिए गए हैं। छेकानुप्रास, जहां एक से अधिक व्यंजन वर्णों की स्वरूप और कम से कम एक आवृत्ति हो, एक बार वह वर्ण समुदाय दोहराया जाए, वहां छेक अनुप्रास होता है। उदाहरण के लिए हनी गुंड हनी गुंडा सरकार मद गांधी उदित हुलास, तीर तोर डारे सबे काटि कटीली पास। यहाँ तीर तोरी तथा कटी कटी काटी कटी में दो दो वर्णों की एक एक बार स्वरूप और क्रम दोनों तरह से आवृत्ति हुई है, अतएव उक्त छेकानुप्रास है। यदि स्वरूप से तो आवृत्ति हो किंतु क्रम से न हो, क्रम बिगड़ जाए तो फिर छेकानुप्रास न रहेगा। उदाहरण के लिए रीते तीर सबई किए मैं में रीते के रेक, रेफ तकार की स्वरा, स्वरूपावृत्ति तीर कण में अवश्य है, परंतु उस क्रम में नहीं है, क्रम बदल गया, तकार पहले आ गया और रेफ बाद में, इसलिए यहाँ पर छेकानुप्रास नहीं है। इसी प्रकार केवल एक वर्ण की आवृत्ति में भी यह अनुप्रास नहीं होगा। क्या होता है सो अभी आगे मालूम होगा। वृत्य, वृत्त्यानुप्रास, जब अनेक व्यंजनों की एक ही प्रकार से स्वरूपा मात्र से ही आवृत्ति हो, क्रम वह न रहे अथवा अनेक वर्णों की आवृत्ति स्वरूप और क्रम दोनों तरफ़ से उद्धक ही बार नहीं री कई बार हो या सिर्फ़ एक ही वर्ण की आवृत्ति या एक या अधिक बार हो तो वृत्त्यानुप्रास होता है। संक्षेप में यह छेकानुप्रास के वृद्ध वृत्त्यानुप्रास उदाहरण है। साबरमती सुतट अमर, साबरमती सुतट अमर, तहाँ भियो काल, सत्याग्रह आश्रम जहाँ क्रिय गांधी गोपाल। अब देखो इस कितनी सुंदरता है कि आज़ादी के आंदोलन के जो प्रतीक है उन्हीं पर बनाया गया है, यही इसकी ब्यूटी है। यहाँ रस, यहाँ रम और मर में अनेक वर्णों की एक बार एक ही प्रकार से केवल स्वरूप मात्र से आवृत्ति हुई है, क्रम बदल गया है, रम की मर रूप से आवृत्ति हुई है, इसलिए वृत्त्यनुप्रास है। यदि क्रम भी वही हो रहता, अर्थात रम की रम की मर से ही आवृत्ति होती तो फिर वृत्त्यनुप्रास न होकर छेक स्थान लेता, वृत्त्यनुप्रास की वृत्ति मारी जाती। इसी दौरान में दोहे के पूर्वार्ध में ही एक वर्ण त की कई बार आवृत्ति हुई है, इसलिए दूसरा वृत्त्यनुप्रास भी है। यदि कई बार न होकर एक ही बार उस एक वर्ण की आवृत्ति होती, सिर्फ़ दो तकार दृष्टिगोचर होते तो भी वृत्त्यनुप्रास ही होता। अनत्यानुप्रास, आद्य स्वर और अंतिम अंश अनुसार विसर्ग अथवा स्वर के सहित वाद अथवा पद के अंत में व्यंजित की आवृत्ति हो तो उसे अनत्यानुप्रास कहते हैं। उठो कमर कसे जनप्रिय गांधी, उठी प्रबल सत्याग्रह आंधी, दबकी झुकी सरकार बिचारी, मनहु चोर गृहपति नहीं निहारी। पूर्वार्ध में अनुनासिक आ आदि ई अंतिम स्वर के सहित धकार की आवृत्ति पाद के अंत में हुई, इसलिए यह अनु, अनु अनत्यानुप्रास हुआ। दूसरा, इसके उत्तरार्ध में उसी प्रकार आरी की आवृत्ति हुई है। हिंदी तुकांत छंदों में यह अवश्य होता है। अब आते हैं लाटानुप्रास। शब्द वे ही हो और उनका अर्थ भी वही हो, पूर्ण पुनरुक्ति हो, सिर्फ़ तात्पर्य में भेद हो, अन्वय में अंतर हो तो लाटानुप्रास होता है। उदाहरण के लिए, स्वर्ग भी दुख दुखमय नरक परतंत्र जनता के लिए, स्वर्ग भी दुखमय नरक परतंत्र जनता के लिए है, नरक भी स्वर्ग सम स्वाधीन जनता के लिए। इसमें लाटानुप्रास है। इसमें शब्द वही हैं और उनका अर्थ भी वही है। पूर्ण पुनरुक्ति हो, सिर्फ़ तात्पर्य में भेद हो, अन्वय में अंतर हो तो लाटानुप्रास होता है। स्वर्ग भी दुखमय नरक परतंत्र जनता के लिए है, नरक भी स्वर्ग सम स्वाधीन जनता के लिए। शब्द वही है, उनका अर्थ भी वही हो, पुनरुक्ति हो, सिर्फ़ तात्पर्य में भेद। हम्म। इस वाक्य में स्वर्ग, नरक आदि शब्दों की पूर्ण पुनरुक्ति है। वे ही शब्द हैं, शब्द और वे ही अर्थ दोहराए गए हैं, परंतु तात्पर्य में भेद है, अर्थात अन्वय में अंतर है। पूर्वार्ध में स्वर्ग और नरक का जिस रूप में से वाक्य में अन्वय है, उत्तरार्ध में उससे भिन्न है। तो ये यूँ ये चार प्रकार के श्रुतानुप्रास हुए। उच्चरिता अनुप्रास, कंठ, ताल, मूर्धा आदि किसी एक स्थान में उच्चारित होने वाले वर्गीय अथवा अवर्गीय व्यंजनों के सहावस्थान को उच्चरिता अनुप्रास कहते हैं, क्योंकि उसमें उच्चारण स्थान के एक ही होने से या श अभिष्ट है, श्रवण से नहीं। उदाहरण, जय गांधी तुव चरित छत्र छत छत्र श्रम छत्र सम ताप विनाशई। यहाँ च च, य, छ वर्ण एक वाक्य में है, जिनका उच्चारण तालु से होता है। इस अनुप्रास को प्राचीन प्राचीनों प्राचीनों ने सूत्र अनुप्रास के नाम से लिखा है, जो हमें ठीक नहीं मालूम पड़ा, इसलिए हमने उस, उस इसका उच्चारिता अनुप्रास नाम दिया है। वस्तु पूर्वोक्त छेक आदि आदि चार अनुप्रास जो श्रुति अनुप्रास कहे भी जा सकते हैं, जैसा कि हमने लिखा है, किंतु यह अनुप्रास इसका श्रुति से नहीं, सिर्फ़ उच्चारण स्थान से दृश्य दृश्य इष्ट है, कैसे श्रुति अनुप्रास कहा जा सकता है? दर्पण और प्रकाश में लिखा है कि, दर्पण और प्रकाश में लिखा है कि यह अनुप्रास सुनने में सहृदयों को बहुत अच्छा लगता है, इसलिए इसे श्रुति अनुप्रास कहते हैं। क्या खूब, क्या और अनुप्रास को सुनने से सहृदयों को दुख होता है? जो भी हो, श्रुति अनुप्रास की, की अपेक्षा उच्चारिता अनुप्रास इस अलंकार का नाम अधिक मौजू है। अन, अन, अनवर्थ अन, अनवर्थ है, तब कोई कारण नहीं दिखता कि इसे छोड़कर उल्टा बिल्कुल वृद्ध श्रुति अनुप्रास नाम रखा जाए। इस प्रकार ये पाँच प्रकार के अनुप्रास हुए। यमक, जब स्वर और व्यंजनों की पूर्ण आवृत्ति हो परंतु आवृत अंश निरर्थक क्रिया किंवा भिन्नार्थक हो, यमक अलंकार होता है। लाटानुप्रास और यमक में यही अंतर होता है कि उसमें अर्थ भी वही रहता है, परंतु यहाँ एक अथवा दोनों आवृतांश या तो निरर्थक होते हैं या फिर भिन्न भिन्न अर्थ वाले होते हैं। यदि अर्थ भी वही हो जाए तो यमक न होकर लाटानुप्रास हो जाए। छेक अनुप्रास और यमक में बहुत फर्क है। छेक में स्वरों की स्वरों में विषमता होती है और यमक में बिल्कुल समता। उदाहरण के लिए, जो कल हमको कल पाते थे वे आज नहीं कल पाते हैं। अब देखिए कितना सुंदर लिखे लिखा गया। जो कल हमको कल पाते थे वे आज नहीं कल पाते हैं। देखिए, ठीक है।
जो अवसर बनकर आते थे, वे अनुचर बनकर आते हैं। पूर्वार्ध के प्रथम पाद पाद में कल तथा कल्पाते के कल में यमक है। स्वर और व्यंजनों की पूर्ण आवृत्ति है। पहला कल सार्थक और दूसरा सॉरी दूसरा द्वकल्पाते का री निरर्थक है। दूसरा यमक कल्पाते कल पाते हैं में दोनों अंशों के अर्थ भिन्न भिन्न है। दोनों को निरर्थक भी कहा सकता है क्योंकि थे और हैं से रहित होकर पूर्ण अर्थ का प्रकाश करने में असमर्थ है। अथवा लेह बला मति शीस लला, लेह बला मति शीस लला, अब संपत्ति के हित हिंद न जाइए, जाग परयो जब के हरितौ गज मोतिन को न उतय चित दहिए। खइये अलोनी सलोनी घरे, खइये अलोनी सलोनी घरे, सुधि माखन की अब पूत भुलइये। जो पै न जानकी चाह न मेरी, तो जानकी चाह भले ही जुगिए जुगिए। यहाँ दोनों खंड सार्थक हैं, पर अर्थ भेद है। पहले खंड में जान की चाह का अर्थ है प्राणों की चाह, और दूसरे का जाने की इच्छा। यदि अर्थ एक ही होता है तो लाटा अनुप्रास हो जाता है। इसी प्रकार जो गीता को जाने जाने है, हम जोगी ता को जाने हैं इत्यादि में यमक समझना चाहिए। यमक आदि में अनुस्वार, अनुनासिक आदि की स्वीकृति नहीं है, अनगण्य है। इसी प्रकार इस दिशा में ड, ल और ब में विभेद माना जाता है। ड की ल से या ल की ड से और ब की व से अथवा व की ब से आवृत्ति हो सकती है। यही बात ल और र के विषय में कहा जाता है। यमकादौ भवदेक्यं भवदेक्यं डलोर्ब डलोर्ब कोर्गेस्थ, अर्थात यमक, श्लेष और चित्र अलंकारों में ड, ल, ब, व और ल, र अभिन्न समझे जाते हैं, कारण इनका उच्चारण बहुत कुछ मिलता जुलता है, जिससे चमत्कार में कोई बाधा नहीं पड़ती। इसी तरह अनुस्वार अथवा अनुनासिक का वैषम्य नहीं खटकता, इसलिए यमक के मार्ग में यह कोई बाधा नहीं डाल सकता। वक्रोक्ति, दूसरे शब्दों के अन्यार्थक वाक्य का अर्थ जानबूझकर भी यदि दूसरा कोई आदमी कुछ और ही लगाए, उसे वक्रोक्ति अलंकार कहते हैं। उक्र उल्टी उक्ति उक्ति बात इस प्रकार दूसरा अर्थ दो तरह से लगाया जा सकता है, श्लेष या काकू से। फलतः वक्रोक्ति अलंकार भी दो तरह का होता है, श्लेष वक्रोक्ति और काकू वक्रोक्ति। श्लेष वक्रोक्ति, एक शब्द के अनेक अर्थ निकले उसे श्लेष कहते हैं। श्लेष श्लेष चिपकना, एक शब्द में दो अर्थ चिपटे रहते हैं, इसलिए इस विषय को श्लेष कहते हैं। तो जहाँ श्लेष के द्वारा किसी के वाक्य में का कुछ और ही अर्थ लगाया जाए, वहाँ श्लेष वक्रोक्ति होती है। उदाहरण, कलेक्टर किसानों से कर देना कर देना है धर्म तुम्हारा, सोचो जागो, रस और अलंकार। किसान कलेक्टर से अंधे तो है तो हो नहीं, भला फिर क्यों कर मांगो।
कलेक्टर किसानों से कहता है, कर देना है धर्म तुम्हारा, सोचो जागो। रस और अलंकार, किसान कलेक्टर से, अंधे तो है नहीं, भला फिर क्यों कर मांगो? इस उदाहरण में कर शब्द श्लिष्ट है, इसके दो अर्थ हैं, टैक्स भूमि का महसूल और दूसरा हाथ। अकाल पड़ गया है, खेतों में कुछ भी पैदा नहीं हुआ, इस में किसान लोग लगान नहीं दे रहे हैं। कलेक्टर उन्हें समझाता है कि भाई कर लगान चुका देना तुम्हारा कर्तव्य है, परंतु उसके इस वाक्य का श्रोता किसान लोगों ने दूसरा ही अर्थ लगाकर उत्तर दिया। उन्हें कर का अर्थ हाथ लिया। अंधे आदमी सहारे से चलने के लिए किसी दूसरे आदमी का हाथ मांगते हो, जिसे वह पकड़कर चलते हैं, यूँ कर का हाथ अर्थ लगा के किसान कहते हैं कि साहब आप अंधे तो नहीं हैं, फिर कैसे और क्यों कर कर मांग रहे हैं, हाथ क्यों मांग रहे हैं? उत्तर बहुत ठीक है, क्या साहब बहादुर के आँखें नहीं हैं, वे देख नहीं रहे हैं, घोर अकाल पड़ा हुआ है, भला ऐसे समय में कर मांगना क्या उचित है? तो इस प्रकार साहब की बात का दूसरा अर्थ किसानों ने किया, इसलिए वक्रोक्ति हुई और वैसे उन्होंने कर शब्द के श्लेष से किया, अतः वह श्लेष वक्रोक्ति हुई। आ काकू वक्रोक्ति, भले ही गले की ध्वनि विशेष का नाम काकू है। भिन्न कंठ ध्वनि धीरहि काकुरित्यभिधीयते। काकू के कारण एकार्थक वाक्य का भी बिल्कुल भिन्न अर्थ हो जाता है, कहीं कहीं बिल्कुल उल्टा विधि का निषेध और निषेध का विधि अर्थ हो जाता है, कहीं कुछ का कुछ और हो जाता है। इस काकू के बल पर जहाँ दूसरे के वाक्य का अर्थ कुछ और ही लगाया जाए, वहाँ काकू वक्रोक्ति होती है। उदाहरण, कलेक्टर किसान से, क्या हम करें उपाय अभी कुछ अब अब दिखने को? किसान कलेक्टर से, हाँ ऐसी मतिहीन हुई हुई क्यों यूँ कहने को। कलेक्टर कहते हैं कि जहाँ तुम लोग ऐसे हो गए हो, यूँ जवाब देते हो, क्या अब अप, हम अपनी दमन शलाका चलाकर तुम्हारी आंखें खोल दें, जिसे तुम लोगों को सब कुछ दिखने लगे कि हाकिम क्या होता है और रैयत क्या? परंतु किसान इस वाक्य का अर्थ काकू द्वारा बदलकर उत्तर देते हैं। वे अर्थ लगाते हैं कि साहब कह रहा है कि अब हम दो अपने कोरी कोरी सब कुछ दिखाई देने के लिए क्या उपाय करें, ऐसा कौन सा उपाय किया जाए कि भला बुरा सब कुछ नजर आने लगे। बड़े कष्ट की बात है कि ऐसा अर्थ करके ही उन्होंने उत्तर दिया। इस प्रकार काकू के द्वारा अर्थ बदलने के कारण यह काकू वक्रोक्ति का उदाहरण हुआ। श्लेष, जहाँ अनेक अर्थ निकले वहाँ श्लेष अलंकार होता है। यह दो प्रकार का होता है, शब्द श्लेष और अर्थ श्लेष। जहाँ शब्द परिवर्तन कर देने से दूसरा अर्थ न निकले वहाँ शब्द श्लेष, और जहाँ वैसा कर देने पर भी दूसरा अर्थ निर्बाध बना रहे वहाँ शब्द श्लेष दिया जाता है। शब्द से पद या पदांश से जब अनेक अर्थ निकले और उनका परिवर्तन कर देने पर अनेक अर्थ न रहे तो शब्द श्लेष का अलंकार होता है। उदाहरण के लिए रस और अलंकार, सौरभ द्विज प्रिय तिलक कौ फैल्यो चहु दिशि लोक, ताप समन किए जान जनन को भव प्यारो सुरलोक। जहाँ तिलक शब्द में श्लेष है, इसके दो अर्थ हैं, भगवान बाल गंगाधर तिलक और चंदन का तिलक, दोहे का अर्थ दोनों ओर घटता है। यह शब्द श्लेष है क्योंकि शब्द को के ही आधार पर स्थित है। यदि तिलक के स्थान पर तिलक महाराज का नाम बाल कर दिया जाए, दूसरा अर्थ नहीं निकलेगा। इसी प्रकार वहीं टीका आदि शब्द रख देने पर विश्लेष नहीं रह सकता, इसलिए ये शब्द श्लेष है। इस तरह के इस तरह ये पांच शब्दालंकार हुए। छठा इस श्रेणी का अलंकार प्रहेलिका पहेली है, ऐसा किसी किसी का मत है, परंतु वस्तुतः वह कोई अलंकार नहीं है। कारण काव्य में रस भाव आदि मनोभावों की प्रधानता है। इन मनोभावों के जो उत्कर्ष सार्थक साधक साधक होंगे वही अलंकार कहलाएंगे। प्रहेलिका का ऐसा बीहड़ और व्यर्थ गोरख धंधा है कि वह रसानुभाव में एक उलझन पैदा कर देता है। उसी की उधेड़बुन में पहले आ, मन लग, लग जाता है, बाद में जब उससे छुटकारा मिलता है तो शायद रस तक मन पहुंचे। यों मनोभावों की चवर्णा में बाधक होने के कारण इसकी गिनती अलंकारों में नहीं की गई है। सिर्फ थोड़ा या मनोविनोद इससे हो जाता है जो भी कवि या सहृदय की प्रारंभिक दशा में हो, दिशा में बस, और कोई वैसा चमत्कार भी नहीं है। कहा भी है, रसस्य परिपंथि परिपंथित्वान अलंकारं प्रहेलिका उक्ति वैची यमात्रं सा च्युत दत्ताक्षराधिका। ये रामा राम नारायण विलेन लालकुआं लखनऊ, इनका पता है जिन्होंने इस पे दिया है, तो whole credit goes to him. और ये जो प्रयास है उत्तर प्रदेश सरकार का, जब तो सुधा साहित्य विशेषांक निकाल कर उन्होंने हम जैसे सुधी पाठकों के लिए बहुत बड़ा कार्य किया है, जिनकी बहुत इच्छा रहती है कि इस तरह के जो प्रसंग हैं जो विवादित रहे हैं, जो आज़ादी के आंदोलन का हिस्सा रहे हैं, जिनको किसी कारण से दबाया गया या लाइट में नहीं लाया गया, जिस जो भी समझ रही हो, तो उसको हम पढ़ें, जागे और समझें।